गए थे वो छह दिसंबर को अयोध्या की कार सेवा के लिए वहाँ पहुँच गए थे। बलिदान जत्थे में मेरा नाम था और हमने बलिदान जत्थे के लिए पाँच सौ जने का जत्था पूरे देश से बना था और किसी को मालूम नहीं थी कि मतलब कि क्या होने वाला है, सिर्फ पाँच सौ जने को ही मालूम थी। कोई कोई भी आता था। और छह दिसंबर को मैंने सबसे पहले कार कार सेवा में मैं ही था और मैंने घन लेकर दीवार पे चढ़ के और का, कांटे वाली जाली में मैं उलझ गया था, गिर गया था उसके अंदर। तो मैं उस, उसके ऊपर चढ़ गया। मैंने झंडा सबसे पहले लहराया और मैंने पहले सबसे पहले मैंने घन मारा और सब ऐसे के ऐसे पूरी पब्लिक वहां पे टूट पड़ी। तो मैं कूद गया उसके ऊपर, तो उसने क्या करा, गुम्बद में मेरे सीने पे करा तो उसने हजारों फीट ऊपर मेरे को फेंक दिया। उसके बाद में क्या हुआ कि मैं कहाँ गिरा अंदर मलबे के वहां। फिर उसके बाद मुझे होश,
वो छह दिसंबर उन्नीस सौ बयानवे का दिन था जब हजारों कार सेवकों ने अयोध्या में विवादित ढांचे पर धावा बोल दिया था और देखते ही देखते ढांचा जमींदोज हो गया था। बाबरी विध्वंस की इस पूरी कार्रवाई में उज्जैन के अशोक मंडलोई भी थे। मंडलोई बलिदान जत्थे में शामिल थे जिन्होंने विवादित ढांचा ढाया था। मंडलोई भी ढांचा गिराने के लिए गुंबद पर चढ़े थे। कुछ ही देर में गुंबद का बड़ा हिस्सा धराशायी हो गया था। वो मलबे के साथ नीचे गिर गए थे और बेहोश हो गए थे। तब ऐसा लगा था कि वो जीवित नहीं बचेंगे, जिसके चलते उनको मुर्दाघर में रखवा दिया गया था। चौबीस घंटों बाद जब मंडलोई को होश आया तो खुद को लाशों के बीच पाया। फिर आगे क्या हुआ, उस रात की खौफनाक कहानी अशोक मंडलोई खुद सुनाएंगे।
इस वक्त हम उज्जैन में एक ऐसी शख्सियत के पास बैठे हैं जिनका राम मंदिर आंदोलन में एक बहुत बड़ा योगदान रहा है, जो उज्जैन शहर से एक ऐसे कार सेवक थे जिन्हें मुर्दा समझकर अयोध्या में घायल अवस्था में, जिसे मुर्दा समझकर दो दिन तक मुर्दा घर में रखा गया और वहां से फिर जिंदा उठने के बाद अपने शहर उज्जैन पहुंचे थे। अनेकों राम भक्त ऐसे देश में जिनकी अनेकों कहानियां, ऐसे एक उज्जैन से भी एक बहुत बड़ी कहानी जिससे हम आपको रूबरू कराते हैं। आइए हम जानते हैं मंडलोई से कि क्या हुआ था उस दिन उन्नीस सौ बानवे में अयोध्या में, उन्हीं की जुबानी सुनते हैं। जी मंडलोई जी, आप उस वक्त वहाँ मौजूद थे और क्या ऐसा हुआ था तो आप बताएं।
हम तीस तारीख को वहाँ पहुँच गए थे और छः दिसंबर को अयोध्या की कार सेवा के लिए वहाँ पहुँच गए थे। बलिदान जत्थे में मेरा नाम था और हमने बलिदान जत्थे के लिए पाँच सौ जने का जत्था पूरे देश से बना था और किसी को मालूम नहीं थी कि मतलब कि क्या होने वाला है, सिर्फ पाँच सौ जने को ही मालूम थी कि मतलब कि ध्वज करना है, कैसे भी मतलब कि तोड़ के जाना अपना। और ये हमारा मतलब के बा, बाबरी ढांचा नहीं था, हमारा मंदिर था। हमने उस मंदिर को मतलब पूर्ण निर्माण के लिए हमने करा था। ये तो कांग्रेस के शासनकाल में उनने ता, ताला लगा दिया था और कांग्रेस के शासनकाल ने उनने मतलब कि ताला खोला था। तो हमने मतलब कार कार सेवा करी, मंदिर बनाने के लिए करी। हमारा मंदिर हमने मतलब बनाया। वो तो बाबर के नाम से बोलो पहले ऐसा नहीं था कि मतलब कोई भी आता था, अब वो बाबर को मतलब कि ठहरने की जगह दी थी, सिर्फ वो मतलब कि छत पे जाके मतलब कि नमाज कुछ पढ़ी होगी, कोई कोई भी आता था। और छह दिसंबर को मैंने सबसे पहले कार कार सेवा में मैं ही था और मैंने घन लेकर दीवार पे चढ़ के और का, कांटे वाली जाली में मैं उलझ गया था, गिर गया था उसके अंदर। फिर वहां से मैं पेड़ के सहारे होके पत्थर से चढ़ के और मैं चढ़ा था, मुझे पुलिस वाले ने रोका, ए भाई कहाँ जा रहा है? मैंने क्या साहब, मैंने क्या ये गुम्बद गुम्बद को झड़ा नहीं अपनी अपन आप, आप भी राम राम जी के भगत तो आप भी राम जी के औलाद हो, हम भी राम जी के औलाद हैं। तो उनने मैं मेरे को बोला कि इधर से पा, पाली पे से होके निकल जा बेटा। तो मैं पाली पे से चढ़ता हुआ सीधा गुम्बद के पास पहुंच गया। मुझे पास मेरे पास बिलई थी और मैंने बिलई उसको मतलब कि हिंगल में फेंकी ऊपर गुम्बद के ऊपर, तो टंग गई। तो मैंने रस्सी के खींचते हुए मैं उस, उसके ऊपर चढ़ गया। मैंने झंडा सबसे पहले लहराया और मैंने पहले सबसे पहले मैंने घन मारा और सब ऐसे के ऐसे पूरी पब्लिक वहां पे टूट पड़ी। हमारे साथ में पारस जी जैन भी थे, शिवा कोटवानी, बाबूलाल मेहरे भी थे, राकेश जी भार्गव भी थे हमारे साथ में, सब देख रहे थे। सारी पब्लिक टूट गई और बैरिकेड जितने लोहे के लगे थे सारी पब्लिक ने तोड़ के उस बैरिकेड से ही मतलब कि तोड़ना चा चालू कर दिया उसको। वो जब बीच वाली गुम्बद पे मैं था तो पूरी हिलने लग गई, तो मैं वो पूरी जाने लगी। तो मैंने मतलब सोचा कि ये मतलब कि तार के वायर जा रहे हैं, तो मैंने कहा इसके ऊपर अब अपन झूल झूल लें, लाइन बनती उस टाइम, तो मैं कूद गया उसके ऊपर। तो उसने क्या करा, गुम्बद में मेरे सीने पे करा, तो उसने हजारों फीट ऊपर मेरे को फेंक दिया। उसके बाद में क्या हुआ कि मैं कहाँ गिरा अंदर मलबे के वहाँ। फिर उसके बाद मुझे होश नहीं कौन मुझे यहाँ से कहाँ ले गए। फिर मेरे को जब रात को दो ढाई बजे होश आया तो चारों तरफ मुर्दे घर के अंदर में लाशों के अंदर पड़ा था। तो मुझे होश आया थोड़ा, मैं धीरे धीरे खिसका, मुझे सीने में बहुत दर्द हो रहा था। फिर मैंने दरवाजा ठोका तो पुलिस वालों ने दरवाजा खोला, फिर खोल के फिर मेरे को फिर डॉक्टर बोला, डॉक्टर ने मेरा रात को देखा। फिर रात को एक्सरा हुआ, रात को दो ढाई बजे करीब। उसके बाद एक्सरा करना मेरे को सीने पे प्लास्टर चढ़ाया और यहाँ टाँके भी टाँके भी लगे थे मेरे को। और उसके बाद उनने रात को फिर मुरली मनोहर जोशी भी आए थे राउंड पे, तो मेरी उन, उनसे भी चर्चा हुई। फिर उनने बताया कि हम पारस जी को उनको बता देंगे। फिर उस दिन फिर दो दिन दिए मेरे को छुट्टी नहीं दे रहे, चारों तरफ हाकार कर्फ्यू लगा हुआ था। उनने बोला हम छुट्टी नहीं देते। फिर मैंने ज़बरदस्ती उनसे छुट्टी ली। फिर उसके बाद मैंने डिस्चार्ज लिया। फिर उसके बाद मेरे को सर्टिफिकेट दिया अस्पताल से, फैजाबाद अस्पताल ने। फिर उसके बाद विश्व हिंदू परिषद के कुछ लोग मेरे को अयोध्या अयोध्या लाए और कुछ लोग ने मेरे को कंधे पे टोक के न फिर वहाँ पर मतलब के ले ले गए, पारस जैन जैन के इनके मतलब के सुप्रत किया गया। ये ये पूरी घटना है। और उज्जैन में आने के बाद मैं आया, फिर उसके बाद मेरे को चाय चाय तरफ से उत्तर प्रदेश की पुलिस आई थी घेरने, तो मेरे को घेर लिया था। तो मैं जैसे थे धीरे गली गुच्चे में निकल के रेलवे स्टेशन आया था कि कहीं ना कहीं निकल जाऊँ। तो उसके बाद क्या कि प्रीति भार्गव जी और रा, राकेश भार्गव सब वहीं मतलब के रेलवे स्टेशन पे कुछ मेहमानों को छोड़ना है। तो उन्होंने मेरे से पूछा क्यों अशोक जी क्या बात है? तो मैंने कहा ऐसी ऐसी बात हुई। तो फिर वो मेरे को जीप में डाल के उन, उन, उनके घर पे लाए, केदी गेट पे। फिर वहाँ पे मेरे को दस पंद्रह बीस दिन रखा उन, उनके घर।
मंडलोई कहते हैं कि वो नब्बे के दशक की बात है। वो पी एच ई में नौकरी करते थे, विश्व हिंदू परिषद के कार्यक्रमों में शामिल हुआ करते थे। कार सेवक बनकर कई बार फैजाबाद गए। तब उनकी उम्र चौंतीस साल थी। दो नवंबर उन्नीस सौ बयानवे को उज्जैन में कार सेवकों की गोपनीय बैठक हुई थी, जिसमें पाँच सौ कार्यकर्ता शामिल हुए। बैठक में तय हुआ कि राम मंदिर के लिए एक बलिदान जत्था बनाया जाएगा। उज्जैन से ही जत्थे में शामिल होने के लिए रजिस्ट्रेशन करवाया गया था और फिर ये जत्था अयोध्या पहुंचा था। गुंबद पर पहला वार उन्होंने किया था और उसके बाद हलचल मच गई थी। लिहाजा अब बाईस जनवरी को राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम है, लेकिन उनको न्योता नहीं मिला है।
मेरे को आज राम जी की कृपा से और सभी लोगों के आशीर्वाद से, महाकाल की कृपा से भी, और मुझे आज नई नई जिंदगी मिली है। और आज मुझे इतनी बड़ी खुशी हो रही है कि आज मुझे भी आज मुझे मुझे निमंत्रण कार्ड नहीं मिला, बुलाया भी नहीं, फिर भी मैं अपनी इच्छा से इतनी खुशी हो रही। और मैं उज्जैन के नाते मैं सबके आशीर्वाद लेके उज्जैन से अट्ठारह तारीख को मैं यहाँ उज्जैन से अयोध्या के लिए मोटरसाइकिल से निकला।
हालांकि मंडलोई को राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा का निमंत्रण नहीं मिला है, फिर भी मंडलोई कहते हैं कि वो खुश हैं, वो राम मंदिर आंदोलन से जुड़े रहे हैं और उनके ही सामने आज ये शुभ दिया है। वो अठारह तारीख को उज्जैन से अयोध्या के लिए बाइक पर निकलेंगे। पंजाब केसरी टीवी के लिए उज्जैन से विशाल सिंह ठाकुर की रिपोर्ट।